जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। आज की वीडियो काफी सारे लोगों के लिए मतलब इन्फॉर्मेशनल हो सकती है। कैसे हो सकती है, जैसे फोन देखो ना, कितने सारे फोन लॉन्च होते हैं। आपने देखा होगा, मैं या फिर मतलब कई लोग बताते हैं ना अपनी अपनी वीडियो में, इस फोन के अंदर यूएफएस 2.2 स्टोरेज है, कोई कहता है इसके अंदर यूएफएस 3.1 स्टोरेज है, कोई कहता है ईएमसीपी स्टोरेज है, कोई कहता है यूएमसीपी स्टोरेज है, कोई कहता है ईएमएमसी स्टोरेज है। क्या है ये सब, मैं भी आप में से कुछ लोगों को पता हो, लेकिन कमेंट सेक्शन में क्या होता है, काफी सारे लोग पूछते हैं भाई हमें तो बता दो क्या चल रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। इनफैक्ट ये चीजें मतलब लैपटॉप पीसी में भी आपने कुछ वीडियो देखी है, जैसे एक वीडियो मैंने भी दिखाया था कि कैसे अगर हम किसी पुरानी लैपटॉप में पहले क्या आता था, हार्ड डिस्क आता था ना, अभी भी कुछ लैपटॉप में आता है, एचडीडी भी बोलते हैं, उसको रिप्लेस करके अगर एसएसडी लगा दें, अगर वो सपोर्ट करता है, सो वहां पर उसकी स्पीड बढ़ जाती है। और वो स्पीड इतनी बढ़ जाती है कि वो दिखती है, जल्दी आपका लैपटॉप बूट होता है, जल्दी कॉपी होती है चीजें, क्योंकि स्पीड में क्या होता है कि एसएसडी टेन टाइम्स फास्टर होती है नॉर्मल हार्ड डिस्क से। अब ये चीजें मैं फोन में टेस्ट करने जा रहा हूँ, सारा कुछ दिखाता हूँ आपको फोन में, क्योंकि अलग अलग नाम से आती है। फोन को भी आप क्या करते हो, कई बार कुछ कॉपी करते हो, पेस्ट करते हो, इसको बूट करते हो, मतलब रिस्टार्ट करते हो बेसिकली, या फिर एप्लीकेशन लॉन्च करते हो, या फिर कोई फोल्डर ओपन करते हो जिसके अंदर बहुत सारी फोटोज है, वो शो होने लग जाती हैं। किसी किसी में जल्दी जल्दी शो होती है, किसी किसी में टाइम लगता है लोड होने में। क्यों है ये सब, ये सब बताता हूँ। बदले में बस सब्सक्राइब कर दो आप, आपका स्टोरेज फास्ट होगा, मतलब आपके फोन का। बहुत सिंपल बताऊंगा ताकि सबको समझ में आ जाए। स्टोरेज क्या है, जहां कुछ भी आप स्टोर करते हैं, जैसे फोन में वन ट्वेंटी एट जीबी है, सिक्सटी फोर जीबी है, किसी भी मशीन को या बेसिकली smartphone की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे तीन चीजें सबसे पहले हार्डवेयर में बहुत जरूरी रहती हैं। एक तो प्रोसेसर होता है, प्रोसेसर ही सारा फोन को कंट्रोल करता है और प्रोसेसर पे ही डिपेंड करता है भाई वो कौन सा कितने मेगापिक्सल कैमरा सपोर्ट करेगा, कौन सा स्टोरेज सपोर्ट कर सकता है, कौन सा रैम सपोर्ट कर सकता है। एग्जाम्पल के लिए डायमेंसिटी 920 200 मेगापिक्सल सपोर्ट नहीं करेगा, लेकिन डायमेंसिटी 1080 200 मेगापिक्सल सपोर्ट करेगा। ये सब प्रोसेसर पे डिपेंड करता है। तो प्रोसेसर मतलब समझ गए होंगे ब्रेन, उसी का काइंड ऑफ पार्ट समझ लो, उसी में रैम स्टोरेज आता है, प्रोसेसर में नहीं आता, हालांकि उसे एसओसी बोला जाता है, और वो सब साइड में रहने देते हैं, मुश्किल हो जाएगा सिस्टम। रैम भी क्या होती है, स्टोरेज होती है, बट वो जब भी कोई चीज रन करते हो तब वो काम आती है, मल्टीटास्किंग में काम आती है। जितनी चीजें फोन में चल रही है वो सारी की सारी रैम में स्टोर रहती हैं और वो फटाफट एक्सेस देता है आपको। ज्यादा रैम, ज्यादा मल्टीटास्किंग, ज्यादा एप्लीकेशन चला सकता है। फिर इसके बाद तीसरा आता है स्टोरेज, जहां पे चीजें चुपचाप पड़ी हैं। आपको फोटो ओपन करनी है तो स्टोरेज में जाओगे तब ओपन करोगे। जैसे आपको गैलरी ओपन करना है, रैम ने अपना काम किया, एक्सेस दिया आपको, लेकिन फोटो उठा के कहां से लाया है वो, स्टोरेज से। बस आपके घर का स्टोर रूम वही स्टोरेज है। अब इसके टाइप अलग अलग होते हैं। सबसे पहले एक टेस्ट दिखाऊं, ज्यादा आसान हो जाएगा। मेरे पास एक फोन है, बजट फोन मोटोरोला जी थर्टी वन, इसके अंदर ईएमसी स्टोरेज है। उसके बाद मेरे पास एक फोन है Realme 10 Pro Plus, इसके अंदर यूएफएस 2.2 स्टोरेज है, 2.1 का भी आसपास ही रिजल्ट आएगा। उसके बाद एक और फोन है मेरे पास गैलेक्सी S twenty two ultra, इसके अंदर UFS टू storage है। और उसके बाद अभी एक फोन लॉन्च हुआ इंडिया में, ये पहला फोन है जो मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया, आने वाले टाइम में और भी आ जाएंगे। इसका नाम है iQOO 11, जिसके अंदर UFS 4.0 storage है, फोर्थ जनरेशन। अब ये टेक्निकल टर्म है तो एक चीज बस माइंड में रख लेना ताकि वीडियो समझ में आ जाएगी आसानी से। ईएमसी storage होता है सबसे लो क्वालिटी storage, उससे हाई क्वालिटी होता है यूएफएस, उसमें फिर जनरेशन बदलती रहती है, UFS 2, UFS 3, UFS 4। Just like internet speed में क्या करते हो, 2G आया, उससे Fast 3G आया, 4G आया, 5G आया, जी फॉर जनरेशन। तो storage को इस तरह से देखिए। अब क्या होता है, जब बड़ा चेंज होता है तो पूरा नंबर बढ़ जाता है। जैसे यूएफएस 2 से बड़ा जंप यूएफएस 3 में मिलेगा, 3 से बड़ा जंप 4 में मिलेगा। लेकिन जैसे आप सुनते हो ना यूएफएस 2.1 है, फिर 2.2 आ गया, तो उसमें थोड़ा थोड़ा जंप करते रहते हैं। तो इस तरीके से होता है सारी चीजें। अब मैं बताता हूँ कौन कितना किस काम आता है, कौन Fast होता है, कितना स्लो होता है, रियल लाइफ में कैसे काम करेगा। तो देखो सबसे पहला टेस्ट मैं क्या कर रहा हूँ, अब चारों फोन अलग अलग ब्रांड के हैं। सैमसंग में कस्टम यूआई उसका अपना फाइल मैनेजर है, रियलमी का अपना है। लेकिन मैंने क्या किया, चारों में गूगल फाइल्स का आता है ना, वो इंस्टॉल किया, ओपन किया। मेरे पास एक 12-13 जीबी की फाइल है, इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ इसी के अंदर। तो एक फोल्डर के अंदर कॉपी स्टार्ट हो गया। अब टेक्निकली क्या होना चाहिए, जैसे मैंने कहा ईएमसी सबसे स्लो है तो इसको सबसे लेट कॉपी करना चाहिए, और यूएफएस 4.0 यानी कि सबसे लेटेस्ट सबसे Fast कॉपी करना चाहिए, बाकी उसके बीच में आएंगे। तो जैसे जैसे कॉपी होता है, यहाँ पे देखो आप, सबसे पहले टेक्निकली फर्क दिखा, iQOO 11 ने सबसे पहले कॉपी करके साइड कर दिया, अपना काम पूरा कर दिया, क्योंकि ये Fast है। उसके बाद यहाँ पे किसका नंबर आना चाहिए, सैमसंग गैलेक्सी S22 ultra का, लेकिन रियलमी वाले ने पहले कंप्लीट कर दिया। गजब बेइज्जती है ना S22 ultra के storage की। तीसरे नंबर पे S22 ultra आ रहा है, जबकि उसके अंदर यूएफएस 3 था, उसको दूसरे नंबर पे आना चाहिए था। और यहाँ पे जो बजट फोन है आपका ईएमसी storage के साथ मोटोरोला G31, पैसा भी कम लेता है, इसलिए storage क्वालिटी भी कम देता है। ये आधे पे जब तक पहुंचता है तीनों ने अपना काम खत्म कर दिया। तो अगर आप अपनी रियल लाइफ में कोई चीज कॉपी करोगे, पेस्ट करोगे, कहीं इधर उधर मूव करोगे, यहाँ storage काम आएगा। I know अभी आपके मन में आ रहा होगा S22 ultra तीसरे नंबर पे क्यों आया भाई, उसको तो रियलमी वाले से Fast होना चाहिए था। देखो एक चीज याद रखना, टेक्निकली आपको पता होना चाहिए, हम लोग कहते नहीं है फोन की मेमोरी पूरा फुल मत करो, जितना फुल कर दोगे ना वो स्लो होता चला जाता है। तो S22 ultra अभी के डेट में मैं प्राइमरी यूज कर रहा हूँ, और मैं सैमसंग के पहले भी फोन यूज किया मैंने, उन सब की फोटोज पता नहीं मेरा क्या क्या पड़ा हुआ है इसके अंदर, इसकी storage बहुत ज्यादा फुल है। सेम टाइम पे मोटोरोला वाला फोन, रियलमी वाला फोन और आईकू फोन, इनमें इतना कुछ फुल नहीं है। इनको टेस्ट करने के लिए कुछ फोटोज हैं, कुछ एप्लीकेशंस हैं, यही सब चीजें हैं बेसिक सी। ये रीजन हो सकता है कि S22 ultra यहाँ पे स्लो हो गया, नहीं तो ये Fast आना था। इस वीडियो का मतलब ये नहीं कौन हार रहा है कौन जीत रहा है, आपको बस फर्क समझाया जा रहा है। तो जंक फाइल कचरा जितना फोन में इकट्ठा होता है फोन स्लो हो जाता है, इसलिए कहते हैं नहीं लंबे टाइम बाद रीसेट कर दो फोन थोड़ा Fast फील होने जाता है, तो वो एक असर हो सकता है। दूसरा टेस्ट मस्त दिखाऊं, मैंने क्या किया, बारह तेरह सौ फोटोज उठाई, एक फोल्डर में डाल दिया। जब भी किसी फोल्डर में फोटो डाली जाती है और जब उसको ओपन किया जाता है, चाहे लैपटॉप हो चाहे कंप्यूटर हो चाहे आपका फोन हो, जितना स्लो होगा ना, पहले वो फोटो दिखती नहीं है, फिर वो दिखना शुरू हो जाती है। बेसिकली बोलते हैं थंबनेल प्रीव्यू। तो जितना Fast पीसी होता है ना भाई, जल्दी जल्दी फोटो दिखाता है, और जितना स्लो होगा उतना स्लो दिखाएगा। तो ये देखो मैंने चारों को साइड बाय साइड ये काम किया। लोडिंग टाइम देखते कौन कैसा कर रहा है। यहाँ पर देखो एक कमाल की चीज देखोगे, S22 ultra की लोडिंग टाइम सबसे फास्टेस्ट है। मतलब इसको मैं स्क्रॉल कर ही जा रहा हूँ अलग अलग तरीके से, थंबनेल लिस्ट व्यू दोनों में, मतलब रुक ही नहीं रहा, उंगलियां घुमाता चला गया मैं, इतना फास्टली हो रहा है। इनफैक्ट आईकू के लेटेस्ट स्टोरेज से भी फास्टली प्रीव्यू कर रहा है, जबकि आईकू को ज्यादा अच्छा प्रीव्यू करना चाहिए था। रीजन बताता हूं अभी। सेम टाइम में दूसरे नंबर पे आईकू फास्ट नजर आ रहा है, फिर जाके ऐसे रियलमी वाला भी बढ़िया काम कर रहा है, लेकिन उतने फास्ट नहीं है। बट मोटोरोला जितना स्लो स्टोरेज के साथ आता है उस हिसाब से रिजल्ट बहुत अच्छा दे रहा है, क्योंकि यहाँ पे बहुत हैवी काम नहीं कर रहा वो। हैवी काम तब था जब लंबी सी फाइल कॉपी करनी थी, वहां कितना स्लो आया था। अब आप पूछोगे इसके पीछे क्या रीजन था कि S22 ultra iQOO से फास्टर क्यों निकला। देखिए याद रखिएगा, हर फोन या हर मशीन, जैसे राइजन का प्रोसेसर होता है, इंटेल का होता है, उसके बाद रैम प्रोसेसर मिलके जो आउटपुट देते हैं ना आपको, वो सारा डिपेंड करता है। यहाँ पे तो यूआई भी अलग अलग है, भले एंड्रॉइड फोन है तो ऑप्टिमाइजेशन वगैरह किसने कितना तगड़ा किया है। तो यहाँ पे ये रीजन है कि S22 ultra का प्रीव्यू काफी फास्ट है। इन चीजों से भी फर्क पड़ता है कि कितना किसने ऑप्टिमाइज किया है। और रियल लाइफ में कहाँ स्टोरेज काम आता है, एप्लीकेशन वगैरह ओपन करोगे भाई डेफिनेटली प्रोसेसर का भी काम होता है, बट स्टोरेज भी जितनी फास्ट होगी उतनी जल्दी कोई भी एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी, बेसिकली जल्दी लोड हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो बीजीएमआई टाइम लिखा आ रहा होगा किसने कितनी जल्दी लोड किया। अब देखो ऐसे मैं मल्टीपल टेस्ट आपको दिखा सकता हूँ, लेकिन रियल लाइफ में क्या होता है जब आप छोटी छोटी चीजें में काम करते हैं, रोज एप्लीकेशन आपको ओपन करना है, या फिर अगर आप एक ऐसे बंदे हैं जहाँ पे डाटा बहुत ज्यादा कॉपी करते हैं किसी वजह से, फोन टू फोन में, फोन टू पीसी में, कुछ भी करते हैं, ये सारी चीजें असर डालती हैं आपके एक्चुअल यूजर एक्सपीरियंस पे। ईएमसी सबसे स्लो स्टोरेज होता है। अभी जैसे मैं जनवरी 2022 में वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो अभी के जो हालात हैं बारह हजार रुपए तक नॉर्मली ये मिलता है। हाँ, कुछ फोन ऐसे ऑफर में मिल जाए आपको जिसमें UFS storage आए, वो एक अलग बात है, नहीं तो नॉर्मली बारह हजार रुपए तक फोन में ईएमसी स्टोरेज मिलता है। उससे ऊपर जैसे जाते हैं बारह से बीस हजार तक, समटाइम्स पच्चीस हजार तक भी। तो यहाँ पर यूएफएस 2.1 मिलता था, लेकिन अभी क्योंकि उसी का एक अपग्रेड आ गया 2.2 स्लाइड सा, तो यूएफएस 2.2 दिख जाएगा या फिर यूएफएस 2.1 दिखेगा। लेकिन जब आप 25 से ऊपर जाते हो, कुछ ब्रांड तो अभी भी यूएफएस 2.1 दे देते हैं, जैसे ऑफलाइन ब्रांड्स हैं, क्योंकि ऑफलाइन में भाई मार्केटिंग का खर्चा अलग होता है, प्राइस बढ़ा देते हैं। ओप्पो, वीवो, सैमसंग के कुछ फोन मिल जाएंगे, जैसे 52s है, ऐसे कई फोन मिल सकते हैं। नहीं तो अगर आप 25 से ऊपर जाते हो ना, स्पेशली 30 से ऊपर, तो यूएफएस 3.1 मिलना शुरू हो जाता है। बस इससे ऊपर जाते रहो, ufs storage बढ़ती रहेगी। जैसे आईकू लेटेस्ट आया यूएफएस 4.0 के साथ, सैमसंग का S23 series आएगा, वो भी लेटेस्ट स्टोरेज के साथ आएगा, लेटेस्ट प्रोसेसर के साथ। तो ये टाइम टू टाइम बदलता रहता है, चलता रहता है। दो और नाम आपने सुना होगा, ईएमसीपी, यूएमसीपी। बहुत ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना। ईएमसीपी बेसिकली ईएमसी स्टोरेज की तरह ही होता है, बजट फोन में मिलेगा। बस ये क्या करते हैं, रैम और स्टोरेज को एक चिप पे कंबाइन कर देते हैं, बस एक नाम बदल दिया। ऐसे यूएमसीपी की बात करें, वो यूएफएस 2.1 के आसपास ही होता है, न्यू टेक की वजह से उसका नाम बदल दिया। हालांकि सैमसंग की एक और स्टोरेज है यूएमसीपी नाम से जानी जाती है, वो LPDDR5 RAM के साथ Fast storage कंबाइन कर देते हैं। तो वो तो आपको चेक करना पड़ता है किस फोन की बात हो रही है, किसके लिए बात हो रही है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इसीलिए जब फोन खरीदने जाते हो तो ये स्टोरेज का ध्यान रखा करो आप, क्योंकि कई प्रोसेसर ऐसे हैं जो तीस हजार रुपए में यूएफएस 3.1 सपोर्ट करते हैं, लेकिन ब्रांड वाले कॉस्ट कटिंग के लिए यूएफएस 2.1 लगा देते हैं। आपको पता होना चाहिए मार्केट में किस रेट में क्या मिलता है। बाकी प्राइस के हिसाब से सोचा करो, अब दस हज़ार रुपए के फोन में यूएफएस 3.1 नहीं मिल सकता। इस तरीके से आपको एग्जाम्पल लेके चलना है। आई होप अभी आपको क्लियर हो गया होगा UFS storage का क्या चक्कर है, और वीडियो में जो हम बार बार बताते हैं तो आपको पता रहेगा। तो ये कैजुअल सी वीडियो थी आपके लिए, इन्फॉर्मेशनल, जो आपके काम आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।